अगर आपने एक न्यू आउटफिट डाला है लेकिन आपकी grooming up to the mark नहीं है तो आपका पूरा आउटफिट एकदम फेल हो सकता है। आज मैं आपको बताऊंगा 10 टिप्स कि आप अपने grooming लेवल को कैसे नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। सो गाइस, फेस के भी शेप्स होते हैं। पहला शेप होता है ओवल शेप, दूसरा होता है राउंड शेप, तीसरा होता है रेक्टेंगुलर शेप, चौथा होता है स्क्वायर शेप, पांचवा होता है हार्ट शेप और छठा होता है डायमंड शेप। तो आपको पता है कि फेस के शेप के हिसाब से ही हमें अपना beard और हेयर स्टाइल डिसाइड करना चाहिए। तो इस वीडियो में आज आपको मैं सबसे पहले बताऊंगा कि आपके हेयर और फेस के शेप के हिसाब से आपको कौन सा हेयर स्टाइल और beard स्टाइल सूट करेगा। सो गाइस, ओवल और स्क्वायर फेस शेप पे आप अंडरकट haircut ट्राई कर सकते हैं, जैसा कि आप साइड में पिक्चर में देख सकते हैं। इसमें जो आपका हेयर होंगे वो साइड्स में दोनों तरफ से बहुत लाइट रहेगा और जो आपका पफ होगा वो थोड़ा हाई रहेगा। इससे आपका फेस लंबा लगेगा और आप यंग दिखेंगे। ट्रायंगुलर फेस शेप के लिए आप साइड पार्ट कर सकते हैं, ये आपको एक नीट और क्लीन लुक देगा। हार्ट शेप के लिए आप लॉन्ग हेयर्स रख सकते हैं और आप डायमंड हेयर फेस शेप के लिए push back hair style try कर सकते हैं। राउंड फेस शेप के लिए भी आप अंडरकट हेयर स्टाइल के लिए ट्राई कर सकते हैं। फेस के शेप को डिपेंड करते ही आपको अपना beard स्टाइल भी डिसाइड करना है। अगर आपका फेस स्लिम है तो आप हैवी स्टबल रख सकते हैं, अगर आपका फेस हैवी है तो आप लाइट beard रख सकते हैं। अगर आपको कोई प्रोफेशनल मीटिंग में जाना है या आप एक मैच्योर लुक चाहते हैं तब भी आप एक हैवी स्टबल रख सकते हैं। अगर आपको एक यंग, नीट और क्लीन लुक चाहिए तो आप एक लाइट स्टबल भी रख सकते हैं। ये आपके फेस पे डिपेंड करता है और आपके पर्सनल चॉइस और ओकेजन पे भी डिपेंड करता है। सपोज आपको वेडिंग के लिए जाना है तो एक लाइट और नीट स्टबल ज़्यादा सूट करेगा। वहीं आपको एक प्रोफेशनल मीटिंग के लिए जाना है या आउटडोर इंडोर एक्टिविटीज़ के लिए जाना है, वर्क रिलेटेड जाना है तो आप हैवी स्टबल भी कैरी कर सकते हैं अगर आपको ये सूट करता है तो। थर्ड टिप है आपके नेल्स। नेल्स एकदम नीट और क्लीन होने चाहिए, क्योंकि एक कोई भी नहीं चाहता कि आप एक अनटाइडी नेल्स के साथ उनसे मिलें। कोई भी नहीं चाहेगा कि आप हाथ मिला रहे हैं तो आपके अनटाइडी नेल्स उनके हाथ में टच होएं। सब चाहते हैं एकदम हैंड्स एकदम क्लीन होएं। तो अपने हैंड्स को अच्छे से क्लीन करें, नेल्स को एकदम कट करके रखें, फाइल करके रखें, इनकी शेप एकदम नीट होनी चाहिए, ये एकदम क्लीन होने चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है grooming का। फोर्थ एस्पेक्ट आता है Deodorant. सो गाइस, एक अच्छा Deodorant, cologne और एक अच्छा Perfume आपकी grooming में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपके पास से फाउल स्मेल आ रहा है तो कोई भी आपके पास नहीं रुकना चाहेगा। आपने कितना भी अच्छा आउटफिट पहना है कोई आपसे बात नहीं करना चाहेगा। अगर आपने एक अच्छा Deodorant कैरी किया हुआ है तो आपसे लोग अट्रैक्ट होंगे, आपके जो grooming है उसको भी एक बोनस मिलेगा। यहाँ पे मेरे पास है the man coat का कोपर Perfume, ये है सैंडलवुड Perfume और ये है डेनवर का ब्लैक कोट। आप अपने पॉकेट और बजट के हिसाब से अपना फेवरेट Perfume चूज कर सकते हैं। मैं आपको कोई भी Perfume यहाँ पे सजेस्ट नहीं करूंगा, ना ही ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो है। आप अपनी खुद की मर्जी से जो आपके करेक्टर को, आपके नेचर को सूट करता है वैसा Perfume परचेज कर सकते हैं। फिफ्थ grooming टिप है चैप्ड लिप्स, अगर आपके लिप्स चैप्ड हैं या ब्लैक हैं तो आपको इनको जल्दी से ठीक करना बहुत ज़रूरी है। चैप्ड लिप्स का मतलब है फटे हुए लिप्स। अगर आपके लिप्स फटे हुए हैं तो ये बहुत ही अनप्लेजेंट लगते हैं देखने में। आपको इनको ठीक करना चाहिए बहुत जल्दी। आप यूज कर सकते हैं कोकोनट ऑयल या वैसलीन इनको जल्दी से जल्दी ठीक करने के लिए। सपोज आपको कल किसी पार्टी में जाना है और अगर आप देखते हैं कि आपके लिप्स बहुत ही चैप्ड हैं, फटे हुए हैं, तो आप इनके ऊपर जल्दी से कोकोनट ऑयल लगा सकते हैं, आप वैसलीन यूज कर सकते हैं। अगर आप स्मोकिंग के कारण आपके लिप्स बहुत ब्लैक हो गए हैं तो आप ओ that naturals का लिप स्क्रब यूज कर सकते हैं। यह आपके लिप्स को एक पिंक लुक देगा और आपके चैप्ड लिप्स को जल्दी से जल्दी ठीक करेगा। ये बहुत ही सूदिंग इफेक्ट है इसका और ये बहुत ही इफेक्टिव है आपके लिप्स पे। अगर आपके लिप्स फटे हुए हैं या ब्लैक हो गए हैं तो ये आपकी स्किन की इलास्टिसिटी को रिस्टोर करेगा, ये आपके लिप्स के कलर को रिस्टोर करेगा और आपका जितना भी ब्लैकनेस है वो सारा रिजॉल्व हो जाएगा। बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अपने लिप्स को रिजुविनेट करने का। स्किन ऑयली रहता है या ड्राई रहता है तो आप लैक्टोकैलामाइन यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अपने स्किन को मॉइस्चराइज करने का और इसको एकदम हाइड्रेटेड रखने का। बदलते मौसम के साथ हमारा स्किन कभी ड्राई हो जाता है, कभी टू मच ऑयली हो जाता है। इन सबको सॉल्व करने के लिए लैक्टोकैलामाइन एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इसको आपने थोड़ा सा ड्रॉप्स लेनी है अपने हाथों में और अच्छे से मसाज करके अपने पूरे फेस पे मॉइस्चराइज करना है। ये आप मॉर्निंग में भी यूज कर सकते हैं या फिर आप सोने से पहले भी रात को यूज कर सकते हैं। इससे आपका जो स्किन है वो भी साथ के साथ रिजुविनेट होगा और साथ साथ जितने भी उसमें इश्यूज आ रहे हैं वो साथ साथ रिजॉल्व होते रहेंगे। इसके बाद हम चलते हैं अपने 7th point पे जो कि है बैड ब्रेथ। अगर आपका आउटफिट एकदम टॉप नॉच है, आपने बहुत अच्छे से grooming करी है, आपके हेयर्स भी बहुत अच्छे लग रहे हैं और आपका beard भी बहुत सेट है, आपके क्लोथ्स भी एकदम न्यू है, बट आपके पास से बैड ब्रेथ आता है तो ये सब कुछ एकदम जीरो हो जाएगा। आपको बैड ब्रेथ से बचने के लिए आपके पास 3 ऑप्शंस हैं। You should brush twice a day. Second point, आप अपने टीथ्स को अच्छे से फ्लॉस करें। थर्ड पॉइंट, आप अपने पास हमेशा च्युइंगम कैरी करें या फिर आप सौंफ भी रख सकते हैं, इससे भी आपको बैड ब्रेथ से छुटकारा बहुत जल्दी मिल जाएगा। अब आते हैं हम 8th point पे जो कि है शैम्पू। आप अपने हेयर्स को 2 से ज्यादा बार वीक में शैम्पू ना करें अगर आपको हेयर फॉल का इशू है। ज्यादा शैम्पू करने से हेयर फॉल की प्रॉब्लम और बढ़ जाती है और आपके हेयर और डैमेज होने लगते हैं। 2 से ज्यादा बार शैम्पू करना आपके हेयर के लिए बहुत ही खतरनाक है, ये आपके हेयर्स को डैमेज भी कर सकता है। जितना ज्यादा आप शैम्पू यूज करेंगे उतना आपके हेयर डैमेज होने होता जाएगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा वीक में आप ट्वाइस शैम्पू यूज कर सकते हैं, इससे आपके हेयर डैमेज भी नहीं होंगे और ये एकदम क्लीन रहेंगे। शैम्पू के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनके अंदर केमिकल्स होते हैं जो बहुत हार्मफुल है हमारे हेयर के लिए, तो इनको बार बार यूज करना बिल्कुल सेफ नहीं है। शैम्पू कंपनीज का कहना है कि हम डेली रेगुलर बेसिस पे भी शैम्पू यूज कर सकते हैं, बट जो रियलिटी है वो बहुत डिफरेंट है। शैम्पू 2 बार से ज्यादा यूज करना बिल्कुल भी सेफ नहीं है और ये आपके हेयर फॉल का एक कारण बन सकता है। 9th grooming tip है नोज हेयर और ईयर हेयर। आप अपने नोज हेयर को जितना क्लीन रखेंगे उतना आपके grooming के लिए अच्छा है। आप ट्रिमर का भी यूज कर सकते हैं और आप सिजर्स का भी यूज कर सकते हैं।
जैसे ही आप नोटिस करें कि नोज में हेयर आ रहे हैं तो आप उसी टाइम सिजर्स को यूज़ करके उसको जल्दी से क्लीन करें या फिर आप ट्रिमर का यूज़ भी कर सकते हैं। मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि आप सिजर्स का यूज़ करें, ये ज़्यादा सेफ है, ट्रिमर इतना सेफ नहीं है। 10th grooming tip आती है क्लीन शूज़। अगर आपका पूरा आउटफिट बहुत अच्छा है, आपके हेयर बहुत अच्छे हैं, नाइसली डन है, एकदम नीट एंड क्लीन लुक है, लेकिन अगर आपके शूज़ ही क्लीन नहीं है तो आपका पूरा लुक फेल कर जाता है। अपने शूज़ को एकदम नीट एंड क्लीन रखें। शू क्लीनिंग से रिलेटेड एक हैक मैं आपको आज देना चाहता हूँ। अगर आपका शूज़ बहुत ही पुराना लग रहा है तो आप एक कपड़े पे कोकोनट ऑयल लेके अपने पूरे शूज़ पे रब कर सकते हैं। ये एक नीट एंड क्लीन और एक न्यू लुक देगा आपके शूज़ को और साथ ही साथ एक शाइन भी देगा।
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी इंफॉर्मेशन लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और मिलता हूं मैं आपसे और मोटिवेशनल और grooming tips के साथ अपने नेक्स्ट वीलॉग में।
Finding life along the way, melodies we haven't played.